Brought to you by Probo.
ऐसे ही हाँ और ना का गेम है Probo the power of yes and no.
The activity on this platform may be habit forming or financially risky. Participate.
दोस्तों, क्या वाकई Ben Stokes एक बार फिर से ODI फॉर्मेट में अपना यू टर्न मारने वाले हैं, जिन्होंने कहीं RETIREMENT ले ली थी। खैर RETIREMENT तो उन्होंने 2022 में भी ली थी, लेकिन उसके बाद वो 2023 के ODI वर्ल्ड कप में England के स्क्वाड का हिस्सा थे। लेकिन उसके बाद फिर उन्होंने जो अपनी RETIREMENT अनाउंस की, लेकिन अब एक बार फिर से क्या वाकई Stokes ODI फॉर्मेट में अपने RETIREMENT से यू टर्न मारकर England टीम के स्क्वाड का, ODI टीम के स्क्वाड का जो है हिस्सा बनने वाले हैं। ऐसा हम खुद नहीं कह रहे, बल्कि Stokes का खुद मानना है और वो उन्होंने कहे पूरी पूरी हिंट दे दी और वो पूरी तरह से एक्साइटेड नजर आ रहे हैं England टीम की ODI फॉर्मेट में जो है फिर से जर्सी पहनने के लिए। उन्होंने क्या कुछ कहा वो हम इस वीडियो में जानेंगे। लेकिन पिछले कुछ अगर टाइम देखें Stokes का, 2022 की अगर बात करें, 2022 के बाद से इन दो सालों के अंदर Stokes ने वाइट बॉल फॉर्मेट में कहें काफ़ी कुछ चीज़ें की हैं, जिसमें 2022 की अगर बात करें तो जुलाई मंथ था जहां पे साउथ अफ्रीका से सीरीज़ होनी थी, उसमें ODI फॉर्मेट से Stokes ने जो अपनी RETIREMENT अनाउंस कर दी। लेकिन पिछले साल जब ODI वर्ल्ड कप खेला जाता है तो अगस्त मंथ में, यानी करीब जो है तेरह महीने बाद Stokes की फिर से ODI क्रिकेट में वापसी होती है और उसके बाद कहें फिर टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप आता है 2024 में, जिसमें वो अपनी फिटनेस को लेकर जो है उसमें खेलने का मन नहीं बनाते हैं। उससे पहले आईपीएल खेला जाता है, आईपीएल 2024, जिसमें वो सीएसके टीम से कहीं बाहर रहते हैं, जहां पर वो रीज़न बता, बताया जाता है कि वो अपनी फिटनेस को जो है मेंटेन करने के लिए इस सीज़न के आईपीएल से जो है गैप ले रहे हैं। तो ये कुछ 2022 के बाद से लगातार सिलसिले Stokes के क्रिकेट करियर में देखने को मिले। लेकिन अब एक बार फिर से Stokes अपने ODI में जो है वापसी के लिए तैयार हैं। उन्होंने क्या कुछ एग्जैक्टली क्या वो हम इस वीडियो में फटाफट से जानते हैं, जहां पर आप सभी को याद होगा कि इन दिनों सीरीज खेली जा रही है England वर्सेस ऑस्ट्रेलिया के बीच, जहां पे पांच मैचों की सीरीज में फिलहाल ऑस्ट्रेलियन टीम जो है दो एक से लीड कर रही है। लेकिन जब तीसरा मुकाबला खेला जाता है तो उस दौरान ही Stokes जो है वो पैनल में बैठे होते हैं, उनसे बात होती है और उस बात के दौरान जो है वो अपनी ODI रिटर्न की अपडेट देते हैं, जहां वो क्या कहते हैं आप अपने स्क्रीन पर ही उनकी स्टेटमेंट देखेंगे, जहां वो पूरी तरीके से कहें दोबारा तैयार हैं ODI फॉर्मेट खेलने के लिए। और यहाँ पे Stokes का यही कहना है कि मैंने England के लिए काफ़ी वाइट बॉल क्रिकेट खेली है और इस दौरान मैंने जो भी कुछ हासिल किया है उससे मैं काफ़ी खुश हूँ, लेकिन अगर मुझे फिर से टीम में शामिल करने की प्लानिंग होती है तो ये अच्छी बात होगी। मुझे अगर brendonmccullum, जो कि आप सभी जानते हैं वाइट बॉल टीम के कोच भी बन गए हैं हम England टीम के, जो कि एक वक्त पर टेस्ट टीम के कोच थे सिर्फ, लेकिन अब वो वाइट बॉल फॉर्मेट में भी कहें England टीम के कोच बन चुके हैं। तो मुझे अगर ब्रेंडन मैकुलम का फ़ोन आता है और आगे खेलने के लिए पूछा जाता है तो मेरा जवाब हाँ ही होगा। तो यहाँ उन्होंने बेसिकली Champions Trophy से पहले जो है ये अपना मन बनाया है वाइट बॉल फॉर्मेट में। आप सभी को याद है, आप सभी को मालूम है कि अगले साल फरवरी मंथ में जो है Champions Trophy खेली जानी है और England टीम के वैसे भी कहें बड़े-बड़े मौक़ों पर एमवीपी प्लेयर साबित होते हैं, जहाँ पे 2019 वर्ल्ड कप की बात कर लें, फाइनल मुकाबले में चौरासी रन की उनकी वो पारी, या फिर 2022 में टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप में, इन दोनों मौक़ों पर जो है England की टीम चैंपियन बनी है और दोनों ही फाइनल मुकाबलों में कहें Stokes एक एमवीपी प्लेयर बनकर जो है England के लिए खरे उतरे हैं। तो एक बार फिर से Champions Trophy में वो अपने कमबैक करना चाहते हैं, अपना यू टर्न मारना चाहते हैं। क्या एग्जैक्टली वो ऐसा कुछ करने वाले हैं? आप सभी को क्या लगता है और आप सब क्या चाहते हैं? क्या वाकई Stokes को एक बार फिर से ODI में अपना यू टर्न मारना चाहिए, या फिर आपकी क्या इस मुद्दे पर राय है? हमें अपनी राय कमेंट सेक्शन में ज़रूर दे करके जाएं। और हाँ, साथ ही साथ अगर आप सभी को अपने अपनी ओपिनियंस देने का शौक है तो फ्री में देने के बजाय जो है सिंपल Probo पे जाइए और येस और नो में आसान से सवालों का जो है जवाब दीजिए और ढेरों जो है आप सभी के लिए करोड़ों कमाने का मौका रहेगा। फिलहाल के लिए इस वीडियो में इतना ही, बहुत बहुत शुक्रिया।
ज्वाइन कीजिए Sports Tak का टेलीग्राम चैनल, जहां एक्सपर्ट्स देंगे आपको फैंटेसी पिक्स, मिलेगा एक्सक्लूसिव कंटेंट और सबसे तेज अपडेट्स। अपने गेम का लेवल बढ़ाइए सिर्फ और सिर्फ Sports Tak के साथ।